नमस्कार दोस्तों, rajasthan mausam vibhag के इस चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आपको सही और सटीक जानकारी हम टाइम टू टाइम अपडेट कराते रहते हैं। बात कर लेते हैं rajasthan mausam vibhag की। तो दोस्तों, राजस्थान के मौसम में बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। राजस्थान के अगर हम गंगानगर, हनुमानगढ़ और दोस्तों साथ ही चूरू जिले की बात करें तो यहाँ पर आगामी चौबीस अड़तालीस घंटों में भारी बारिश की आशंका जताई जा रही है। इसके बाद दोस्तों अलवर, भरतपुर, जयपुर, करौली, धौलपुर और दौसा इन जिलों की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर भी चौबीस अड़तालीस घंटों में तेज आंधी तूफान के साथ मूसलाधार बारिश की आशंका जताई जा रही है। साथ ही दोस्तों जयपुर संभाग के कुछ इलाकों में अच्छी खासी ओलावृष्टि की भी आशंका जताई जा रही है। बात कर लेते हैं सवाई माधोपुर, टोंक, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, हाड़ौती क्षेत्र के अगर इन जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी चौबीस से अड़तालीस घंटों में अच्छी खासी बारिश देखने को मिल सकती है। कुछ स्थानों पर छिटपुट तो कुछ स्थानों पर भारी बारिश की भी आशंका जताई जा रही है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर भी कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि की संभावना बताई जा रही है। बात कर लेते हैं दोस्तों जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर, नागौर और दोस्तों राजसमंद की। अगर इन जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी दोस्तों कुछ स्थानों पर छिटपुट बारिश की आशंका जताई जा रही है। कुछ स्थानों पर गहरे काले बादल छाए रहने का अनुमान जताए जा रहे हैं। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं जालौर, सिरोही और दोस्तों अजमेर, पाली और चूरू जिले की इन जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी ज़्यादातर इलाकों में आगामी चौबीस से अड़तालीस घंटों में अच्छी खासी बारिश रहेगी। और दोस्तों यहाँ पर कुछ स्थानों पर तेज़ आंधी और तूफान चलने की आशंका जताई जा रही है। rajasthan mausam vibhag ने आगामी कुछ ही दिनों में हाई अलर्ट जारी कर दिया है। तापमान में भारी गिरावट देखने को मिल सकती है। साथ ही दोस्तों कुछ स्थानों पर शीतलहर चलने के पूरे अनुमान जताए जा रहे हैं। भारी बारिश के कारण राजस्थान के ज़्यादातर इलाकों में गर्मी से राहत की चैन मिली है। कुछ स्थानों पर यहाँ पर बाढ़ जैसी हालत भी जरूर देखने को मिल सकते हैं। निम्न वायुदाब के कारण राजस्थान की मानसून की स्थिति में बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। तो दोस्तों राजस्थान की अगर हम बात करें उदयपुर, जालौर, सिरोही अगर इन जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी अच्छी खासी बारिश आपको देखने को मिल सकती है। और दोस्तों साथ ही यहाँ पर गहरे काले बादल छाए रहेंगे। तेज हवाओं के साथ यहाँ पर भी कई स्थानों पर ओलावृष्टि की भी आशंका जताई जा रही है। साथ ही साथ दोस्तों शीतलहर चलने के अनुमान जताए जा रहे हैं। अब देखिए दोस्तों आप imd यानी कि इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट भारतीय मौसम विभाग की ऑफिशियल साइट पर हो, जहां से हम आपको संपूर्ण न्यूज़ प्रोवाइड करने वाले हैं। दोस्तों हम आपको प्रत्येक सब डिवीज़न वाइज बताएंगे कि किस डिवीज़न में किस प्रकार की बारिश की आशंका जताई जा रही है। बात कर लेते हैं दोस्तों 14 मई 2021 के मौसम पूर्वानुमान की। यहाँ पर देखिए दोस्तों संपूर्ण राजस्थान को येलो अलर्ट में दर्शाया गया है, यानी कि आगामी चौबीस से अड़तालीस घंटों में राजस्थान के ज़्यादातर जिलों में मूसलाधार बारिश देखने को मिल सकती है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर गहरे काले बादल छाए रहने के अनुमान जताए जा रहे हैं। और दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं राजस्थान के निकट पड़ोसी राज्यों की स्थिति को किस प्रकार से दर्शाया गया है तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पंजाब को भी येलो अलर्ट में रखा गया है और हरियाणा को भी येलो अलर्ट में रखा गया है।
बात कर लेते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश की, तो इसको भी यहाँ पर येलो अलर्ट में रखा गया है। बात कर लेते हैं इसके बाद मध्य प्रदेश की, इसको दोस्तों ग्रीन अलर्ट में रखा गया है। इसके बाद दोस्तों गुजरात को भी यहाँ पर येलो अलर्ट में रखा गया है। यानी कि राजस्थान की अगर संपूर्ण स्थिति को देखें तो यहाँ पर राजस्थान के ज़्यादातर इलाकों में अच्छी खासी बारिश आपको 24 से 48 घंटों में देखने को मिल सकती है। कुछ स्थानों पर यहाँ पर दोस्तों ओलावृष्टि की भी आशंका जताई जा रही है। साथ ही दोस्तों पश्चिमी राजस्थान की अगर बात करें तो यहाँ पर तेज आंधी और तूफान चलने की आशंका जताई जा रही है। राजस्थान के पश्चिमी अगर जिलों की बात करें तो यहाँ पर तेज तूफान के साथ कुछ स्थानों पर छिटपुट बारिश की आशंका जताई जा रही है। बात कर लेते हैं पूर्वी राजस्थान के ज़्यादातर जिलों की और दोस्तों हाड़ौती क्षेत्र की, इनकी अगर बात करें तो यहाँ पर आपको आगामी चौबीस अड़तालीस घंटों में ताबड़तोड़ बारिश देखने को मिल सकती है। कुछ स्थानों पर बाढ़ जैसे हालात की आशंका भी जताई जा रही है। भारी बारिश के कारण राजस्थान के ज़्यादातर इलाकों में यहाँ पर तापमान में आपको गिरावट देखने को अवश्य मिल सकती है।